गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? तो लास्ट डे हमने LCM कंप्लीट हो गया था हमारा, HCF भी हमने पढ़ा और उससे रिलेटेड हमने वर्ड प्रॉब्लम भी हमने सीखी। तो अब क्या आज का क्या टॉपिक है? Relation between HCF and LCM। HCF की फुल फॉर्म क्या है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब सबसे बड़ा नंबर, मतलब सबसे बड़ा फैक्टर जो कॉमन है। और LCM की फुल फॉर्म क्या है? लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि सबसे छोटा मल्टीपल जो कॉमन है। इनके बारे में हमने सीखा और ये भी सीखा किस तरीके से हम HCF और LCM हम निकालते हैं। अब है relation between HCF and LCM, तो इसके बारे में हम सीखेंगे। तो इसमें हम ये सीखेंगे कि HCF और LCM के आपस में क्या संबंध है। ठीक है, तो एक फॉर्मूला सामने दे रखा है, ये फॉर्मूला है HCF multiply by LCM equals to first number multiply by second number. ये हमें दे रखा है। और हम ये भी कह सकते हैं इसको कि product of LCM and HCF, product का मतलब ही होता है मल्टीप्लाई करना। तो इस लाइन का मीनिंग हुआ कि LCM और HCF को हम आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप पहले HCF लिखो या LCM लिखो, आंसर हमेशा सेम आएगा, क्योंकि मल्टीप्लाई में हम यही होता है ना, चाहे आप फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव करो जब भी आंसर ट्वेंटी आएगा, या फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर करो तब भी आंसर ट्वेंटी आएगा। तो first number and second number को क्या लिख सकते हैं हम? प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। जैसे एग्जाम्पल क्या हो सकता है इसका, हम एग्जाम्पल ले लेते हैं thirty six and forty eight. तो क्या एग्जाम्पल है हमारा? Thirty six and forty eight. ठीक है, ये एग्जाम्पल है। तो जब आप इसका HCF निकालोगे तो इसका HCF आएगा ट्वेल्व। आप इसको सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, और जब इसका आप LCM निकालोगे तो LCM आएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। ये आप दोनों का LCM thirty six and forty eight का LCM आएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। आपको हमने आपको मैंने सिखाया था कि किस तरीके से हम HCF और LCM हम निकालते हैं, ठीक है, यही बताया था। इसके बाद क्या करना है आपको, फॉर्मूले में पहले क्या था, HCF multi multiply by LCM, ये था हमारा कि हमें HCF और LCM को हमें मल्टीप्लाई करना है। तो हमारा HCF क्या है यहाँ पे ट्वेल्व और LCM क्या है वन हंड्रेड फोर्टी फोर, तो आपको इनको मल्टीप्लाई करना है। तो इस तरीके से करोगे आप मल्टीप्लाई, पहले वन फोर्टी फोर है फिर ट्वेल्व मल्टीप्लाई करना है। टू की टेबल लगानी है हमें फोर तक, टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, यहाँ पे क्रॉस आ जाएगा। वन वन फोर वन ज़ा फोर, यहाँ पे सेम आएगा और ये यहाँ पे वन आ जाएगा, ठीक है। वन को फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे फोर आएगा, फिर वन को दोबारा फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे दोबारा फोर आएगा, फिर वन को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा वन। तो उसको हमने सॉल्व किया, यहाँ पे प्लस करना है आपको, तो यहाँ पे एट आ जाएगा नीचे, eight plus four twelve, two one carry, two plus four six, six plus one seven, और ये वन नीचे आ गया, ठीक है। तो क्या आंसर आया हमारा one thousand seven hundred twenty eight. ये कौन सा आंसर आया, जब हमने HCF multiply by LCM किया, जब हमारा आया one thousand two hundred twenty eight. तो हमें फॉर्मूले में अब क्या बोला हुआ है कि HCF multiply by LCM equals to first number multiply second number. यह भी मैंने आपको बताया, ये हमारा आ गया पहले वाला। अब दूसरे में क्या बोला गया था कि फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे। ये कौन से नंबर है, thirty six and forty eight. जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर भी, हमारा आंसर वो आएगा जब हम HCF और LCM को मल्टीप्लाई करेंगे। तो आपको तो ये थर्टी सिक्स और फोर्टी एट।
इनको मल्टीप्लाई करना है। एक सिक्स ज़ा फोर्टी एट, एक फोर कैरी, एक थ्री ज़ा twenty four, twenty four plus four twenty eight. Multiply करना है। सिक्स फोर ज़ा फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, टू कैरी हो जाएगा ऊपर। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व में टू प्लस करेंगे क्या आ गया फोर्टीन। इनको प्लस करना है तो यहाँ पे एट आ गया, eight plus four twelve, two one carry, two plus four six, six plus one seven, यहाँ पे वन। तो आंसर क्या है हमारा one one thousand seven hundred twenty eight. Answer हमारा सेम आया है ना। तो हमारा ये वाला फॉर्मूला था HCF multiply by LCM equals to first number multiply by second number. पहले हमने HCF और LCM, HCF क्या था हमारा ट्वेल्व और LCM क्या था वन हंड्रेड फोर्टी फोर, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया था। अब और यहाँ पे जो फर्स्ट नंबर है बीच में इक्वल टू का साइन है, यहाँ पे फर्स्ट नंबर क्या था हमारा थर्टी सिक्स और सेकंड नंबर क्या था फोर्टी एट, और बीच में कौन सा साइन है मल्टीप्लाई का। अब दोनों को जब हमने सॉल्व किया, अभी हमने सॉल्व किया था अलग अलग, तो आंसर क्या आया one seven one thousand seven hundred twenty eight. यहाँ पे भी सेम आया था हमारा answer one thousand seven hundred twenty eight. समझ में आया ये? तो दोनों के बीच में क्या संबंध बताया गया है कि जब हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर को lowest common lowest common multiple यानी कि LCM के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, जो उसका आंसर आएगा वो किसके इक्वल होगा, जो फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर को मल्टीप्लाई करने के बाद आ रहा है उसके बराबर वो आंसर होगा। ठीक है, आपको समझ में आ गया अच्छे से। अब इसकी एक्सरसाइज करते हैं। एक्सरसाइज नंबर 5.7। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसके एग्जाम्पल आप रीड कर लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएंगे। The HCF of the two number is 15 and the LCM is 45. If one number is 25, find the other number. जब सामने आपको सॉल्व कर रही हूँ तो आप बुक खोल लीजिएगा और उसको समझने की कोशिश करना। तो क्या हमारा फॉर्मूला पहले सबसे पहले आपको कैसे काम करना है, क्वेश्चन नंबर आंसर नंबर वन है, फॉर्मूला लिखना है आपको HCF multiply by LCM equals to first number Multiply by second number. ये हमारा फॉर्मूला था। अब इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, the HCF of the two number is fifteen. कि हम दो नंबर है उसका जब हमने HCF निकाला तो क्या आया, फिफ्टीन। अब इस फॉर्मूले में HCF कहाँ पे लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ, तो उसके नीचे आपको फिफ्टीन लिखना है। अब आगे क्या बोला गया क्वेश्चन में, and the LCM is forty five. तो LCM क्या बोला गया है, फोर्टी फाइव। LCM हमारा ये लिखा हुआ, आपको इसके नीचे फोर्टी फाइव लिखना है। बीच में कौन सा साइन है, मल्टीप्लाई का, तो यहाँ पे आ जाएगा मल्टीप्लाई। अब इसके बाद इक्वल्स टू का साइन है तो यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन आ जाएगा। फिर क्वेश्चन में किया हुआ है, if one number is twenty five find the other number. अगर दो नंबर का बता रखा है इन्होंने, अगर एक नंबर हमारा ट्वेंटी फाइव है तो दूसरा नंबर हमारा क्या हुआ वो हमें निकालना निकालना है। तो हमने फर्स्ट नंबर को ट्वेंटी फाइव माना, दूसरा नंबर हमें निकालना है, तो यहाँ पे आपको सेम लिखना है सेकंड नंबर, ये आपको सेम उतारना है। अब आपको इसके बाद क्या करना है, फिफ्टीन को फोर्टी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो फिफ्टीन को फोर्टी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करना है। सबसे पहले ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, तो जब आप फिफ्टीन को फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव। आप सॉल्व कर लेना इसको साइड में, ठीक है। फिफ्टीन को फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई किया तो सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव, और यहाँ पे पूरा सेम आ जाएगा, ये पूरा सेम आ जाएगा, ठीक है। Twenty five multiply by second number, तो आप राइटिंग एक बार देख लेना, ठीक है। मैं साथ साथ बोल रही हूँ, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। Twenty five multiply by second number. अब जो ये ट्वेंटी फाइव है इसको आप सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव के नीचे लाना है, six seven five divide by twenty five, तो यहाँ पे आ जाएगा सेकेंड नंबर, ठीक है। समझ में आया? सबसे पहले हमने फॉर्मूला लिखा HCF multiply by LCM equals to first number and second number.
उसके बाद हमें HCF क्वेश्चन में गिवन था फिफ्टीन, LCM भी क्वेश्चन में गिवन था फोर्टी फाइव, और हमें बोला गया था दोनों नंबर में से एक नंबर क्या है हमारा ट्वेंटी फाइव, तो हमें दूसरा नंबर निकालना है। तो जो जो वैल्यू हमें दे रखी है सबके नीचे हमने वो लिख दी। तो यहाँ पे हमें सेकंड नंबर निकालना है। फिफ्टीन को फोर्टी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करा तो आंसर आया सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव, और बाकी यहाँ पे twenty five multiply by second number ये हमने सेम लिख दिया। अब क्या करना है, अभी जो ट्वेंटी फाइव है इस, इसके साथ कौन सा नंबर क्या लगा हुआ है, इसके साथ मल्टीप्लाई का साइन लगा हुआ है, तो ये इक्वल टू जो बीच में ये निशान होता है इक्वल्स टू का, जब इसके हम दूसरे पार लेकर आके दूसरी साइड लेकर आते हैं तो मल्टीप्लाई वाला नंबर डिवाइड में चेंज हो जाता है। तो मैंने ट्वेंटी फाइव को सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव के नीचे लिख दिया। ठीक है, आया समझ में? इसके बाद जब आप ट्वेंटी फाइव को सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव के साथ डिवाइड करोगे तो आंसर क्या आएगा, तो आंसर आएगा ट्वेंटी सेवन। इतना कॉपी में नोट कर लेना। इसके बाद है तो सेकंड नंबर है, ये लास्ट में हमारे पास क्या आया था six seven five divide by twenty five, ये आया था इक्वल्स टू सेकंड नंबर का हमारा। जब सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड किया तो आंसर क्या आया हमारा ट्वेंटी सेवन, और सेकंड नंबर को हम सेम उतार लेंगे नीचे। फिर इसको ऐसे करके एक बॉक्स बनाना है आपको। तो हमारा सेकंड नंबर क्या आया ट्वेंटी सेवन। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया? ये है आपका क्वेश्चन नंबर वन। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू क्या है, उसको रीड करके एक बार। Find the LCM if the product of two numbers is seven hundred twenty and their HCF is twenty. तो यहाँ पे हमें LCM निकालना है और दोनों नंबरों का मल्टीप्लाई हमें पहले से दे रखा है और हमें क्या दे रखा है कि HCF क्या है ट्वेंटी। तो उसे कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले आपको क्या बताया था मैंने, सबसे पहले आपको फॉर्मूला लिखना है HCF multiply by LCM। हमने ये भी पढ़ा था कि प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, ये भी हमने पढ़ा था फॉर्मूला, तो मैं यहाँ पे वो भी लिख सकती हूँ।
ये हमने फॉर्मूला पढ़ा था ये वाला पीछे, है ना। आप इसकी जगह क्या लिख सकते हो, first number multiply by second number, आप ये भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, आप जो मैं सामने दिखा रही हूँ आप इस तरीके से भी लिख सकते हो। और जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कि S HCF multiply by LCM equals to first number multiply by second number, आप ये भी लिख सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है उसमें, आंसर आपका सेम आएगा। उसके बाद क्या गिवन है हमें क्वेश्चन में, HCF दे रखा है हमें कितना, ट्वेंटी। यहाँ पे हमने ट्वेंटी लिखा, बीच में कौन सा साइन है, मल्टीप्लाई का, तो यहाँ मल्टीप्लाई आ जाएगा। LCM क्या दे रखा है क्वेश्चन में, नहीं दे रखा है LCM, वो हमें निकालना है, तो LCM हम सेम उतार देंगे। ठीक है, फिर इक्वल्स का साइन, फिर हमें क्वेश्चन में क्या बोला गया था कि दोनों नंबरों को मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा आंसर आएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी, तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। ठीक है, अब हमें LCM निकालना है, तो LCM यहाँ पे लिखेंगे, इक्वल्स का साइन लिखेंगे। यहाँ पे ट्वेंटी के साथ कौन क्या कौन सा साइन लगा हुआ है, मल्टीप्लाई का, तो इक्वल्स टू के जब हम किसी भी नंबर को दूसरी साइड लेकर जाते हैं, यानी कि इक्वल्स टू के दूसरी साइड लेकर जाते हैं, तो वो नंबर का साइन चेंज हो जाता है, यानी कि जो ये मल्टीप्लाई है यहाँ जाने के बाद ये बन जाएगा डिवाइड। जब बीच में हम लाइन बना के इसका मतलब क्या होता है, डिवाइड का साइन, तो ऊपर आ गया सेवन ट्वेंटी, ठीक है, और नीचे आ गया ट्वेंटी। ऊपर सेवन ट्वेंटी लिखा हुआ है, नीचे आ गया ट्वेंटी। ठीक है, इतना समझ में आ गया। आप जब ट्वेंटी को सेवन ट्वेंटी के साथ डिवाइड करोगे तो क्या आएगा आंसर, थर्टी सिक्स। तो ये हमारा आंसर है। LCM क्या आया हमारा, थर्टी सिक्स। ठीक है, इसको कॉपी में कर लीजिएगा। अब क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, If the product of two number is 864 and their LCM is 72, find their HCF. जैसे मैंने आपको सेकंड क्वेश्चन करवाया था, उसमें क्या था, LCM हमें निकालना था, और लेकिन अब थर्ड क्वेश्चन में क्या दे रखा है, हमें यहाँ पे HCF निकालना है। तो सेम उसी तरीके से करना है आपको जैसे मैंने सेकंड क्वेश्चन करवाया था, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, write the relation between HCF and LCM. तो क्वेश्चन नंबर फोर बता रहा है कि HCF और LCM के बीच का जो संबंध का संबंध क्या है, रिलेशन क्या है उसका। तो इसका आंसर हो जाएगा ये वाला। ये जो मैं बॉक्स बना रही हूँ ये आपको लिखना है। ये है आंसर नंबर फोर, ठीक है। जो ये बॉक्स बनाया है ये आंसर नंबर फोर। तो इसी के साथ आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है 5.7 और ये आपका चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है। तो आपको इस चैप्टर की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, जो भी फॉर्मूला है उसको अच्छे से याद करना है और HCF और LCM जिस तरी-, किस तरीके से आप निकालते हैं ये हमने आपको सिखाया था। आपको समझ नहीं आएगा क्योंकि आप दोबारा वीडियो देख सकते हो, ठीक है। तो कल मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, आप ध्यान रखिएगा अपना। तो थैंक यू।